तो तो वीकेंद मार्केट ऐनलेसस करो अवरी वीकेंड मार्केट करते करते मुझ में बहुत मैचरिटी आगे। इसलिए मैं जिससे भी मिलता हूना आजकर, मैं सबको बोलता हूँ, कि अपना वीडियो रिकॉर्ड करो, every weekend market का कुछ भी analysis करो, और एक वीडियो रिकॉर्ड करके उसको यूट्योब पर पोस्ट कर दो, किसी और के लिए मत करो, अपने लिए करो. इससे क्या होता है, जो पहले रिकॉर्ड करने इतना है इसी है जूम के अंदर में लॉग इन करो रिकॉर्ड वीडियो मारो और जब हो जाए तो उसको बंद कर दो और वीडियो रेडी थोड़ा दिर बाद और उसको आप यूटुब में अप्लोड कर दो तो चालू करिए यह और जो जो यह काम चालू करे मैं आपको यूटुबर बनने नहीं बोड़ा हूँ बड़ अपना रिपोर्ट का तो बनाना पड़ेगा ना नहीं तो कौन बना के देगा अपको रिपोर्ट का ठीक है चले यह बात के बाद अब चालू करते हैं अपना वीकेंट होंवक करते हैं कि क्या हुआ मार्केट में लास्ट वीक क्या लग रहा है मार्केट में इस वीक हो सकता है और अपने को कैसे मार्केट में अप्रोच करना है और मैं आपके साथ कुछ स्टॉक्स तु वाच भी डिसकस करूँगा कि कुछ स्टॉक्स जो हमें और हमारी टीम को लगता है कि इंट्रेस्टिंग हो सकते हैं इस वीक के लिए वो भी मैं आपके लिए चर्चा करूओं अर। यह Snook Arcade का premium version का पार्ट है तो मैं चा रहा हूं कि मेरे YouTube के जो learners है वो version के जो outputs है वो देखें मेरे Thwal über are a 對啊 आपको पसंद आहैं, आपको फायदा हो तो बातमे स्टौक के सब्सक्राइब लिएगा, नहीं पायदा हो रहा है, तो मत कीजेगा, क्योंकि फायदा अगर नहीं होगा, तो मैं कभी आपको बूल भी नहीं सकता कि आप सब्सक्राइब कीरेए, चले, डिस्कॉज़न करते, वी अगर ब्याजदर पांच परसंट से जादा हो चुकी है तो मुझे लिए जंज में रहा है कि क्यों एफाई बाहर से आ रहे हैं यह कौन है यह पतागर नहीं बहुत जरूदी है और देखें एलेक्शन का समय इलेक्शन के अंदर में टिपिकली देखा गया है कि जो रूलिंग पार्टी होती है उनका इंटेंशन होता है कि भाईया सब कुछ पॉस्टिव रहे और शेयर वजार में पॉस्टिविटी होती है ना तभी अच्छा लगता है तो मुझे लगता है रन अप टू दी मार्केट इलेक्शन जफिनेडी मार्केट पॉस्टिव रहना चाहिए लेकिन इस नाट गूंट बी वेरी इजी हां विकाज उपर के लेवल पे मार्केट में बहुत सारे लश्मन रिखा है और उसको क्रॉस करना इतना इजी नहीं बार्ट मार्केट ओवराल शुरू में तो तो 1266 का मार्केट पिर उपर दा कि हलका सा यह वापस से नीचे करेक्शन आया 133 फिर दोस्ती में क्लोज हुआ है सेंटिमेंट अभी भी ओवर बॉट है 60% और यह हो चुका नपेगा 82% है मतलब यह सेंटिमेंट अभी भी ओवर बॉट है तो मार्केट टाइम बेस करेक्शन का इंतिजार कर रहा है मतलब थोड़ा टाइम मार्केट हो सकता है यहां पर और बिताए उसके बाद ही मार्केट बड़ा मुव्मेंट दे पाएगा ग्लोबल मार्केट की बात करते हैं let's talk about global market because ultimately हम सब global market में जीते हैं और हम यह नहीं बोल सकते हैं कि मुझे कोई परवा नहीं यूएस क्या हो रहा है या बाकि मार्केट क्या हो रहा है तो यह मतलब यूएस में वापस से इंफलेशन और वाली कंसर्न से वह वापस से चालू होगी और डॉलर इंडेक्स जो है वह एक सो तीन के ओपर चला गया तो यह ओ़राल स्ट्रक्चर जो है वह emerging markets के लिए बहुत अच्छा नहीं है, बहुत मॉटिवेटिंग नहीं है, फरकि जबी भी युएस में ब्याजदर भरेंगे, तो emerging market में कोई क्यों invest करेगा, युएस का equity market अगर देखें, तो क्या जबर्दस performance नजदाक दे रहा है, देखें, amazing है, मैं नजदाक पगरे क्यों तो वह मुटा मुटी कशनाुमी के अंदर में इमर्टीिटी इमक्रिटेक्स की बात करें तो वह मुटा मोटी फ्लाइट जोन में आगए और निंफ्टी वर्सेंज मांपीर फ़ोड़ा सा कंसॉलिडेट कर रहा है निफ्टी में क्या चार्ट निफ्टी का 20640 यह उपर वढ़ यहां से उपर चलागे लिए अगर ब्रॉड़ी market का range देखे ना तो ये उपर का 18,800 और ये जो नीचे का level है ये 18,400 ये zone है ना बड़ा complicated zone हो गया ये और ये zone बहुत बड़ा अलक्षमिन रेका है ये इस इसके उपर market जाएगा इसमें कोई doubt नहीं है बट कब जाएगा ये मुझे लगता अभी भी वह इरधन market के अंदर में नहीं है वह force नहीं है market में जो market को बहुत रफतार से उपर लेके जाएगा तो थोड़ा time-based correction market में expected है ये इस तरह का चार्ट pattern से clearly समझ में आता है कि वह नीचे के level पर बायर भी है उपर के लेवल पर seller भी है तो I think wait and watch market का विव रहेगा ये है घंटे बर का चार्ट निफ्टी बैंक निफ्टी mid-cap index और small-cap तो mid-cap small-cap बहुत अच्छा कर रहे थे पर I think now they are consolidating मुझे कोई इसमें fall नहीं निज़र आ रहा है और निफ्टी के अंदर में क्योंकि बैंक निफ्टी अब लीडर्शिप दे रहा वापस से तो बैंक लिफ्टी प्लस और निफ्टी माइनस केंड़ बैंक निफ्टी क्यों तेज हो रहा है पता ना strategy मैं बैंक निफ्टी कल लेकर 50 मुझे लगता है कि इस्ट्राइजी थोरा टाइम तक मुझे पैसा देगी यह स्ट्राइजी पहले भी मुझे पैसा दी यहां पर फिर मैंने इसको स्क्वार अप कर लिया था क्योंकि अब मुझे लगता है बैंक निफ्टी इसके ऊपर गया ना चावलिस हजार एक सो पचास तब मैं बैंक निफ्टी ले जो और निफ्टी के अंदर में सबसे पहले देखने यह यह जो एक पोजिशन बना रखें तो फ्यूचर ओववड़ी के अंदर में देखें तो एक अपर अपशिन का पॉजिशन जो है वो माईनस हलका समाईन से पहले तो इत्तों ना जो बड़ा तो समाईनस था लेकिन अभी हलका समाईनस है तो विचष का अपन इंट्रेस जो ओप्श उन्होंने बेच रखा है तीन लाग इसका मतलब पुड जादा बेच रखा है इसका मतलब उनको FI's को मंदी तो नहीं लग रही है मार्केट में तो बड़ा ही युनीक सा सिचुएशन पर मार्केट खड़ा है कि किसी को मंदी नहीं खिलनी है और तेजी केलने के लिए पैसा आना पड़ेगा पैसा कहा से आएगा यूएस में इंट्रेस्ट रेट इतने हाई है कि इंडिया में भर-बर के तो पैसा नहीं आने वाला है और इंडियन इंवेस्टर जो है वो अलड़ी इतना स्टॉप होल्ड करके रखे हैं कि उसको उनकी पैसे नहीं बन रहे हैं और FI पैसा निफ्टी और कि निफ्टी में तो बहुत और चोटे अमाउंट खेलना चाहिए अगर कोई खेलता है तो खेलना ही होता है है ये दैटरेटेवीम हो तो ृद्वेस्टे रहे हो नो कारता हो तो मैं बेंड़ के खिलुगा पर चोटा उप चोटा बहुत चोट बन भी काम तो बहुत हो रहे हैं बहुत ज्यादा इन फैक्ट टाइम ही नहीं इतना काम है तो मैं आपको दस टॉक बताता हूं जो हमारे एज रिपोर्ट के अंदर में यह प्रीमियम वर्जिन का पार्ट है हम यह स्टॉक्स देते हर वीक और जबरतस्त है बहुत अच्छा परफॉर स्टॉक्स करें हैं ऋधोर्त को एडिक है तो जिसंदर और ऑफॉर्त जांद को यहीं लकाया प्यार हैक्ते इने इतका यह हम यहां इसको क्यों प्लिक करना हो ने पर अलर्ट में डाल देता हूं कि जब ये इसको क्रॉस करेगा तो मेरे को पता लग जाए ये ट्रेडिंग यू के अंदर में बहुत दीप क्यारा फेसलिटी इंफेक्ट स्टॉकेज में भी है बट मुझे ट्रेडिंग यू इसलिए पसंद है विकाज मैं प्रोफेशनल फु क्योंकि मैं इसको विकली ट्रेड के साफसे दिखेर जाएं तो अब कि हिसी करो और थो आवली के हिसाब से ही गुदिज कर वो दूसरा हैं इंजीनियर्स इंडिया इंजीनियर्स इंडिया एकड़े में क्या चल रहा है वाँ देखिए मुटा-मटी दौनें स्तौक के अंदर में इंजीनियर्स डाजर इसके अंदर में तिंदू मेरे कम अचीसा उठानीन लग रहा तो यहां पर आप Swing का पॉच्विटी जूण सकते हैं इंजिनियर इंडिया के अंदर में उसके बाद चलते हैं अपने First Source Solution इंट्रेस्टिंग यह एक Eagle Stock भी है वैदर भी हां First Source Solution में आ जाते हैं First Source Solution FSL यह भी मोटा मोटी काफी अच्छा मोमेंटम पे है काफी strong move दे चुका है रिस्क रिवार्ड उतना favorable नहीं है आई तिंग यह थोड़ा नीचे आए यहां के लेवल के आसपस है तब तो इसमें फायदा काम करके नहीं तो अभी इमिरेटली इस पर हम कुछ काम नहीं करें इसके बाद है आइं अगया और आपको यहां से अच्छा रिट्रेश्मिंट सपोर्ट मिलेगा हर तरह से सटॉक के अंदर में मोमिंटम है तो इस इसंग यहां इसको अपने एक कालर्ट इसमें आड़ कर देते हैं कि इसके ऊपर गया अगर तो फिर मुझे पता लग जाए अभी मार्केट के अंदर में ब्रेकाउड अपॉच्विट इसके करें आपको काफी स्टॉक इस तरह से मिलेंगी जो प्रेकाउड राम को सिमेंट यह सिमेंट स्टॉक में आग ले थोड़ा रिट्रेस करें इस लेवल के 800 के आसपास आए तब दिमाग लगाना चाहिए एक तरीके का सुपर ट्रेंड सपोर्ट भी है और एक अमाली ब्रेकाउट यहीं से ही मेजर हुआ है तो यहां पर करके अपने इक अलर्ट आइट कर देते हैं इस स्टॉक के अंदर ले मैस्टेक भी एक अधिस इस ब्यूडफो यह थे अपना 200 मुविंग आविरेज के उपर इसने क्रॉस ओवर गिया है और यह हर माइने में बड़ा अच्छा मुमेंट इसका मिला है पहला दिन अविसलिए काफी मूव कर चुका है यह 1790 सेले का 1890 सौर पर का मुमेंट आगया मैं अपना थाउट पोसेस आपको बता रहा हूं कि कैसे मैं देख रहा हूं चीजों को कैसे हमारी टीम देखती है चीजों को बिला सॉफ्ट अगें 200 मुविंग आविरेज के ऊपर अच्छा ब्रिकाउट देए इस टॉक मैं तो इसको भी हम ट्रैक करें तो बेटर देगा एन एडिलिमिटेट फिनांशिल अ कंप्यूटर एडिकेशन के अंदर में बट बड़ा ना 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 आट लिमिटेट है और पिसली इन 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 इनुटियों को इन चोटी जो सौफ्फ़र कंपनी जे उनके अंदर में अच्छा अच्छा वर्किंग हो रहा है और बिस उस और बीधी देखता चाहिए यहां से वापस गुम सकती है इसके बादए सेंट्रम् इलेक्ट्रोनिक्स सेंट्रम् शेंट्रम् इलेक्ट्रोनिक्स जुए इस लुक्स अब्रेकाउट कैंड़िट्ट तॉ बोस्दी मुझे लग रहा है अभी तो काफी स्टॉक्ट ऐसे मिलते हैं जो बिर्काउट केंडिडेट बनते हैं तो इट विल बी गुड आइडिया तो लुक अट दीस टॉक्स नेक्स पीक के परस्पेक्टिव से विल्ला केवल इसले番केट कंडिशन पेंड करता है जिसे अगर लास्स दो तीन वीक से वारे में भी हमने बात कि यह वाँ बला केवल का देख किया वाँ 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 वा ओड़ा थी त्रीं यह 10 stocks जो है इन पे में next week नज़र रखूँगा और देखते हैं क्या होता है अगर इनवे से कोई stock में ideally हमको क्या करना चाहिए कि कौन सा stock चलेगा कितना चलेगा ये बताना बहुत मुश्किल है तो ideally इन stocks के अंदर में अगर Monday को कोई भी stock इसमें positive momentum दिखाता है continued momentum तब छोटा छोटा पैसा से उस stock में position बिल्ड कर सकते हैं आप अगर देखना चाहते हैं कि पुराने stocks कैसे perform कियें इसमें तो यहाँ पर पुराने reports भी है तो आप पिछले week का एक report देख सकते हैं कि ultimately जो stocks हैं पिछले week में थे वो कैसा perform कियें इस week जैसे example ले लेते हैं कि last week rainbow child medical था तो वो last one week के अंदर में कैसा perform किया है तो वो देखने के लिए आप technicals में जाईए और यहाँ पर one week का performance देखें तो यह 5.46% stock तेज़ था ऐसे करके आप weekly basis पे हर stock को track कर सकते हैं कि क्या यह stocks जो यहां mention किये गए हैं यह relatively अच्छा performance देते हैं कि नहीं देते हैं देखें इलेक्टान इंजिनेरी last one week के अंदर में 11% देशता तो these are good stock list for someone who cannot find stocks on his own उसके अलावा I think आप stockage के अंदर में जो combinations जो में यूज करता हूं FIPA, SEPA RS stocks, देखें RS के अंदर में कई stocks से मिल जाएंगे जो probably in stocks के में भी आते हैं तो यह सब कुछ stocks है जो powerful है और इन में high momentum है तो इन में participate किया जा सकता है तो basically जब हम stocks में काम करने की बात करते हैं तो या तो आप investing करते हैं value investing long term के लिए तो वह एक अलग January है या तो आप momentum trade करते हैं जिसमें आप stock पे 10-15% का move पक़ने कुशिश करते हैं 3% का stock loss में यह छोटा swing का होगे और तो यह लंबी FD का swing like 20 दिन, 25 दिन 3 मेने, 2 मेने के लिए period के लिए तो वहाँ आप 7-8% का stock loss और 20-25% 30% का move पक़ने कुशिश करते हैं सारे science stock market आपको बस सीख के कोई एक science को adapt करना है practice करना है और practice करते करते perfection आजाती है ऐसी बात नहीं है बस खाली genuinely honestly अच्छे तरीके से market में involved रहना है अगर आप खाली tip लेते रहेंगे दूसरे लोगों से तब मशूर होगा यह जो 10 stock मैंने आपको बताया इसको आप tip मत समझेगा यह एक study मैंने आपके साथ share दिये और आप stockage के अगर member बन जाते है premium member in fact आप stockage club के member बन जाते हैं जहाँ आप premium pro सब कुछ अब लेगा तो वहाँ पर आपको anyways बहुत सारे stock ideas मिलते हैं जो perform करते ही है with logic हम खाली एक idea नहीं देते हैं हम एक reason भी देने की कोशिश करते हैं चलिए thank you good night have a great week ahead ध्यान रखिएगा मिलते हैं पहुचर bye-bye